हलो मेरे जिगर के छलो कैसे हो आप लोग उमीद करता हूँ कि आप सब लोग खीक होंगे और मैं जा रहा हूँ नोटी गाओ दिली से 80 किलोमेटर जूर है तो कि मेरी कमर में बहुत जादा दर दे जरुवत से जादा उससे जादा दर खड़ा नहीं हुआ जा रहा बतानी नज जिंदीगी में कुछ हो या ना हो दोस्तों का होना बड़ा जरूरी है तो कि मेरी जब जब तवेत कराब होई है यकिन जानों आप लोग मेरी साथ हमेशा कड़े रहे हैं और हमेशा ही मुझे पताल वगरा कहीं भी जाना होता है तो मुझे बगए किन्तु परंतु ले जात तो मैं आपको दिखाऊंगा लोटी गाउं का रास्ता इसके भी टैक पेन हो तो वहाँ पर जाके जरूर दिख्वाएं तो कि मैं आज से तकरीबन तीन-चार मैने पहले दबाई लाया था मुझे बहां से तोड़ा आराम था पर लोगों के बर्गलाने से मैं वहाँ पर तो कि डॉक्तर के पास जा जाके तो सार्थे में ठख जया हूं बहुत ही जाला काम करता हूं मैं ऐसा नहीं की रिसार पकड़ लगा है वाई काम तो करना पड़ेगा तरह दो तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूं लोटी गाउं का रास्ता मैं आगा हूँ वेलकम के तो दोस्तो हम पहुचने वाले हैं गाजियाबाद टोड़ा सा यह गाजियाबाद का यह मैटो सेशने और पता नहीं कौं सा मैटो सिशन एडिये लिगा और रांज अंदर पेंगर मैटो तो अच्छा मौसम हो रहा है बारिश का अंदेशा है बारिश हो जाएगी तो अमारा मामला खराब हो जाए और यह मेरा दोस्तों पीछ जो के हैं दोस्तों इसनन ऐर पॉर्स बाजया पार यह एंटन भारिके बहुत अच्छी बनती है यार फंकज भाई पारी शोरी है है बहुत जबर्दस और हमारा आज का आना लग रहा है हम भीखते भिगाते जाएंगे यहां से अधिये गड़े वें मामू कि वालब से भी यह आयपी आई है डियाइपी आई है हम तो निकल कहें महां सी है अग्याजियाबाद प्रेज पर चुके हैं हम आचुके स्ट्रेम गाजियाबाद और हम अब जाएंगे हाफुड तो दोस्तों हम पहुचने वाले हैं यहां से एक डिल घंटा लग जाएगा और रास्ते बर की वीडियो बनाते वे जा रहे हैं और हलकी बारिश हो रही है बारिश में भीगते वीगते वे आराम से पहुचेंगे और मेरा आना बहुत जरूरी था इस शक्कर में हम भीगते वे जा रहे हैं दूआ यही करता हूं कि रासे में बारिश रुक जाए पर लगता नहीं है कि बारिश रुकेगी बारिश ने बहुत जादा हमारा मामला खराब कर दिया है और हमें डर भी लग रहा है बाइक चलाने में कहीं हमारी बाइक सिलिप न हो जाए इसलिए आराम आराम से गाड़ी चला रहा हूँ ताकि हम साथ घर्यस से क्लिनिक पहुँच जाएं और अपनी दवाई लिया है देख सकते हैं कितनी जबरदस बारिश हो रही है और देखें साइट का व्यू कितना प्यारा है जबरदस्त मज़ा आता है लॉंग ड्राइब पर जाने में और यह चल रही है मेरी बाई और यह मेरा दोस्त पीछे बैठावा और हम पूरी तरह भीग चुके हैं हमारे सारे कपले भीग गए मेरा वालेट भीग गया और बारिश की बुंदे ऐसे लगरी जैसे गोलिया चली ह अब चेहरे पर दोस्तों हम पहुंच गाए हापुड तोल और वहुती तगड़ी बारिश हो रही है यकीन वानों आज का अमारा आना ऐसा हो रहा है जैसे कि हम तुफान से लड़ ले हैं बारिश ऐसी लगरी है चेहरे पर बुंदे ऐसी लगरी खतरनाक वाली जैसे कोई ग हमें कहीं पर रुख जाना चाहिए लेकिन तोला था में पासने वाले नहीं है अब रुकने वाले नहीं है आपके पहुंचा दियो साथ खेरेस से वाक्सी आ जाये और इसी में हमारा भला है जो है पंकज बिलकुल बाइक लिगते हैं दुबारा अपने राइट पर बुंद दोस्तो अल्ला का शुकर है कि हमने चश्मा पहन रखा है और हमारी आखों में पानी नहीं जा रहा है अगर चश्मा नहीं पहनते तो गाड़ी चलाना बहुत भारी पड़ता देख सकते हैं कारे कितनी जबर्दस निकल रही साइट से और हमारे उपर पूरा पानी फेकते और बहुती जबर्दस और बाइक चलाने में बहुती ज़्यादा मज़ा आ रहा है और यह मेरा दोस्त पीछे वैटा हुए कपकपा रहा है और मुझे भी ठंड लग रही है क्योंकि हमारे पूरे कपड़े भीग चुके हैं बहुती बुरी तरह से देख सकते हैं आप लोग हुआ दूपी अबरे भीग भीग स्थे ज़्यादा क्योंकिया स्क्ते पीछीग का स्चुके ठंड फिलाको नुत भीग ठंड अर नुत करते हैं 죄송at है जा अबना तुटा मणा है हमें दिर्ग हम्ति में dai सुदी करएं लगार के जाया का जू कि इसना बहुत है अब इस रखराएं ने रखराएं में अपले इसांड़ें अभराव लारा से अद्धरी सिलते का जा रहे हैं यहां पर जंगली जंगल है और देखें कितने बड़ा बाग है और यह देख सकते हैं तर इस साइड होई भी वहती अच्छा नादारा है यहां का जो बाद है देख सकते हैं रोड़ी विल्कुल चास उतरी है और आगे फ्लावर का काम चल रहा है तो दोस्तो हम पहुचने वाले हैं बस 5-7 मिनट में और देख सकते हैं हर तरफ हरी आली हरी है और यहां पर आम के बाग भी बहुत जबरदस्त हैं पिछली बार आया था एक आम वाला मिलाता मुझे जिस का बाग था तो कह रहा था जब आम का सीजन आएगा तो आप यहां पर आना और हम आपको आम खिलाएंगे तो उसके बाद हमारा आने ही नहीं हुआ मैं दवाई मेरी खतम होगी थी यहां अती दूर आने की हिम्मत में हुई फिर दूबर भटका भी नहीं लेकिन आज मैं फ इसकी वज़े से हमारी अपॉर्टमेंट हो रही थी तो यहां पर लगेगा ताइम तो इसके बड़ी हम सोड़ा बहुत यहां पर इंजुआए करते हैं और यह देखिए यहां का पोटू लेकर डाल देता हूं ताकि आप लोग को आसानी रहें यहां पर आने की दोस्तों य हाँ पर मैंने देखी मज़िद बहुती खुबसूरत मज़िद है यह एईद गाह देख सकते हैं कितनी प्यारी मज़िद बनी हैं यहां पर फिटार में और हर तरफ बहुती अच्छा है गाउं की जिन्दगी एक अलगी जिन्दगी है मज़ा आता है जो बात है बस सोड़ी से यहां पर परेशानी होती होस्पिटल वगरा की सब दिल्ली वगरा में हैं तो यहां से लोगबाग को परेशानी होती बाकी तो बहुती जबरदस लेरी आई और मुझे मज़िद देखके बड़ी फुशी हुई देख सकते कितनी प्यारी मज़िद बनी लिया है हमारा एक दोस्तों यह हापुर से आगे आके किठ और गाउं पड़ता है और गाउं में एक लोटी गाउं है और यहाँ पर एक क्लेनिक बनावा है और देखे कितनी ज़ादा भीड हो रही है आप देख सकते हैं मेरा नमबर कम से कम डेल दो घंटे के बादी आता और यह अंदर जो है कमर की मालिश होती है और बहुती जबरदस्त मज़ा आ जाता मालिश करवा के देख सकते हैं कितने बड़ा क्लेनिक है यह और यहाँ पर मेरा नमबर आ चुका है दवाई के लैंड में लगा वा हूँ मैं तो दोस्तो हमने दवाई ले लिए अपनी कमर के दर्द की और आप लोग से एक रिक्वेस्ट है मेरे लिए दुआ करें कि यह दवाई मेरे को राज आ जाए और मेरी कमर के दर्द ठीक हो जाए मैं बहुत ज़्यादा कमर के दर्द से परिशान हूं दो साल से बहुत ज़्य यहां का रिजल्ट बहुत अच्छा है बीड़ लगी अंदर की वीडियो में बनाना चाहता था बनाना चाहता है बंदे अंदर काम करें बहुत अच्छा नेचर है नमबर और कम से कम तीन बजे नमबर आता था थोड़ी सी रिक्वेस्ट करके मैंने अपना नमबर जल्दी लगवा लिया तो दोस्तों चलिए मैं अब दिल्ली के लिए यहां से निकलता हूं तो इन्शाल्ल तीन बे तक हम दिल्ली पहुच जाएंगे और बारिश पर जाके पर स्बाइब स्थाइब कर दूंगे आप लोग को खिसी को भी आना हो तो मैं एड्रेस इसमें मेंशन कर दूंगा और आराम से आ जाधा मेहंगी दवाई नहीं है बस आने जाने छाए आठ सो रुपए का मेरी बाइक में पैटरॉल लगा है और ये बारा सो तेरा सो रुपे की दवाई है मतलब कि 21-22 रुपे की ये 15 दिन की दवाई बैठेगी मेरी तो चलिए दोस्तों हम दिल्ली के लिए जाते हैं और यहां से निकलते हैं और देखते हैं कि रास्ते में कितना भीग के जाते हैं दोस्तों हमारे निकलते ही बारिश तेज हो गई है और देख सकते हैं पंकज भाई का चेहरा इनको कितनी जादा ठंड लग रही है और हवा भी तेज चल रही है और बड़ा मज़ा आया लेकिन आज का बयाना हमने बहुत जादा गलत ले लिया था लेकिन मुझे दवाई च मिली और जाने में भी बारिश मिली और पंकज भाई बाइक के मज़े लेते हुए और हाइवे से मैं बाइक ले लूगा वहाँ से बाइक खीचूँगा हमें जल से जल अपने घर पहुचना है क्योंकि बारिश बहुत तेज हो रही है अभी भी हम आगा है किटोड से दाफराबाद और दाफराबाद में हम खारें बिर्यानी बिर्यानी कवाब बहुत अच्छी बिर्यानी हो रही है एक नंबर की और कवाब की एक नंबर के हो रहे है हुआ है कि अपने घर पर अंगज भी कैसा लगा और दस बज़े गहते और तीन बज़ें वाक्षी आगए अज का व्लॉग हमारा यहीं खतम होता है और अपने जा रहा हूं कर अला अपिस आप लोग अपना दियार नखे और पर बिरें रागए